जो लोग अनुशासित और व्यवस्थित जीवन शैली का नेतृत्व करते हैं वे अपने सभी लक्ष्यों और प्रगति को प्राप्त करते हैं। ये मोटिवेशनल लाइंस हमने यजुर्वेद से कोट किया है। Hello friends, I am Shaurushi Sarkar और मेरे चैनल टेकी मैथ में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के दिन में VedicMaths के बारे में तो आपने जरूर सुना होगा क्योंकि VedicMaths आजकल बहुत ट्रेंडिंग है। तो आज के वीडियो में हम आपको VedicMaths के बारे में एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन प्रेजेंट करेंगे ताकि आपको उसका History के बारे में पता चले कि ये आया कहाँ से है या इसका उपयोग कैसे करते हैं या एक स्टूडेंट्स इसके जरिए कैसे बेनिफिटेड होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। A short introduction on Vedic Math. Friends, शुरू करने से पहले जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि न्यू वीडियोस के बारे में आप अपडेटेड होते रहें। फ्रेंड्स, हम शुरू करते हैं कि what is Vedic Math. Vedic Math क्या है? Vedic Math is an ancient system of easy and faster calculations. So Vedic Math के एक ऐसा सिस्टम है जिसका उपयोग करके आप कोई भी जटिल कैलकुलेशंस या सम्स का बहुत ही आसान और तेज समाधान निकाल सकते हैं और आपका कैलकुलेशन सही है या नहीं इस बारे में भी निश्चित हो सकते हैं बस कुछ, बस कुछ ही सेकंड्स में। The term Vedic mathematics refers to 16 mathematical formulae or sutras and their sub-sutras derived from the Vedic system. Vedic Math में केवल 16 Sutras और 13 उपसूत्रास हैं जो कि वैदिक सूत्रा वैदिक शास्त्र से लिया गया है और बस इन्हीं सूत्रों का उपयोग करके ही हम सारे कैलकुलेशंस और <clears throat> mathematics solve कर सकते हैं। History of Vedic maths, जानते हैं ये VedicMaths आया कहाँ से है। It is considered that all the information about Vedic period was stored in a book called Veda. Later on, it was divided into four Vedas named Rigveda, Yajurveda, Samaveda and Atharvaveda. Friends, आपने वैदिक पीरियड का नाम तो जरूर सुना होगा। आपने History में पढ़ा होगा कि वैदिक पीरियड में Indian culture, education, medicine, culture, treatments, इन सभी चीज़ों का, इन सभी क्षेत्र में बहुत ही बढ़िया विकास हुआ था और हमारे एंसेस्टर्स ने इन सभी चीज़ों को वेद में कलेक्ट किया था। तो और बाद में हमने देखा कि वेद को चार सेगमेंट में डिवाइड किया गया है, like Rigveda, Yajurveda, Samaveda and Atharvaveda. Vedic mathematics is the same is the name given to ancient system of mathematics which supposedly is a part of Saptaveda and Upaveda of Atharvaveda. और हमारा जो ये जो VedicMaths है ये अथर्ववेदा का एक उपवेदा सप्तवेदा से कलेक्ट किया गया है।
It was rediscovered from Vedas between 1911 and 1918 by Jagadguru Swami Sri Bharati Krishna Tirthaji Maharaj. Swamiji was the Shankaracharya of Govardhan Math Puri as well as Dwarka, Gujarat. 1911 से 1918 के बीच में श्री भारती कृष्ण तीर्थ जी ने वैदिक पीरियड पर काफी रिसर्च किया और इन सूत्रों को उन्होंने कलेक्ट किया और इसको अप्लाई करने वाले स्थिति में लाए। According to his research, mathematics is based on sutras or word formulae. These formulae describe the way the mind works naturally and are therefore a great help in directing the students to the appropriate solution. उनका मानना है गणित शास्त्र Sutras के ऊपर बेस्ड है और जैसे हमारे ब्रेन नेचुरली काम करता है ये भी वैसे ही काम करता है, तो हमें इसको अडॉप्ट करने में बहुत ही आसानी होती है। तीर्थ The most striking features of Tirthaji's work is its coherence. The whole system is interrelated and unified. The methods are simple and help students to get solution to various arithmetical problems mentally. Tirth ji का काम का सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि उनका बनाया हुआ पूरा सिस्टम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। लाइक like आप एक ही सूत्र को कई जगह अप्लाई करके कई प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट हम आपको वैदिक Sutras के बारे में बताएँगे। वैदिक Sutras जो है ये संस्कृत में लिखा गया है। लाइक एकाधिकेन पूर्वेण निखिलम नवतश्चरमं दशता ऊर्ध्व तिरज्ञाव्याम परावर्त्य योजायत शून्यम समुच्चाय अनुरूपे शून्यमन्यत् संकलन विव्यकलनव्याम पुरन पुरनव्याम। फ्रेंड्स 16 Sutras हैं। चलन कलनव्याम यवदूनम व्यष्टि समष्टि शेषांकेन चरमेण सोपानात्यध्याव्यमन्यतम एकान्यूनेन पूर्वेण गुणित समुच्चय गुणाका समुच्चय। ये 16 Sutras है VedicMath में, इन्हीं का उपयोग करके हम मैथ प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। और 13 सब Sutras भी हैं, लाइक अनुरूपेण वेष्टनम यवादूनम तवादूनम अंतया योरेवा समुच्चय गुणिता गुणिता समुच्चय समुच्चय गुणिता विलोकानम, इनमें से ये प्रमुख है। आइए उनका <clears throat> Benefits के बारे में बताते हैं VedicMath का।
It helps in solving problems 10 to 15 times faster. कोई भी मॉडर्न मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स को हम VEDIC MATHS का उपयोग करके 10 टू 15 टाइम्स जल्दी उसको सॉल्व कर सकते हैं। It helps in reducing silly mistakes. आपका जो सिली मिस्टेक्स हैं वो बिल्कुल खत्म हो जाता है क्योंकि आप Sutras को अप्लाई करते हैं। It helps in intelligent guessing. आपका इंटेलिजेंट गेसिंग पावर इंक्रीज होता रहेगा। Reduce phobia of mathematics. Mathematics का जो फोबिया होता है स्टूडेंट्स में वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। It reduces the burden, need to learn tables only up to 9. आपको बस 9 तक ही टेबल को, अ, याद करना है और इसी का यूज करके हम कोई भी बड़े संख्या के मल्टीप्लिकेशंस, डिविजन्स को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। It increases concentrations. Yes, आप, अ, इनका उपयोग करते रहेंगे, प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपका कंसंट्रेशन जरूर बढ़ेगा। And it helps with building confidence. साथ साथ आपका कॉन्फिडेंस भी बिल्ड होता रहेगा। फ्रेंड्स, होप कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। फ्रेंड्स, आप हमारे ऑनलाइन लाइव क्लासेस के लिए भी रजिस्टर कर सकते हैं। आपका इनका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा रजिस्ट्रेशन करने के लिए। ये एक गवर्नमेंट सर्टिफाइड कोर्स है और कोर्स के एंड में आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा। सो, आज का वीडियो यहाँ ही तक था। Thank you for watching.